इस वीडियो में हम जानेंगे कि निक्षय पोर्टल पर Enrollment Register कैसे देखें। सबसे पहले आपको यूजर नाम और पासवर्ड का उपयोग करके निक्षय रिपोर्ट पोर्टल में लॉगिन करना है। लेफ्ट पैन पर मौजूद patient wise list drop down पर क्लिक करें। यहाँ आपको Enrollment Register का विकल्प दिखाई देगा। इस पर क्लिक करें। यहाँ आपको एनरोलमेंट अर्थात पंजीकरण डेट और नामांकन सुविधा के आधार पर नामांकित सभी मामलों की सूची प्राप्त होगी। एक पेज दिखाई देगा जिसमें कुछ ड्रॉप डाउन होंगे। यहाँ वैल्यूज दर्ज करने पर आपको Enrollment Register रिपोर्ट मिलेगी। स्टेट के लिए ड्रॉप डाउन पर क्लिक करें और अपनी पसंद का राज्य चुनें। फिर आपको डिस्ट्रिक्ट का चयन करना है। टीबी यूनिट के लिए ड्रॉप डाउन में आप या तो किसी एक यूनिट का चयन कर सकते हैं या ऑल टीबी यूनिट के विकल्प का चयन कर सकते हैं। फ्रीक्वेंसी मंथली या क्वार्टरली हो सकती है। अभी के लिए मंथली चुनें। अगले ड्रॉप डाउन में आप ईयर चुन सकते हैं। ड्रॉप डाउन में पिछले पाँच वर्षों की सूची दी गई है। मंथ के लिए ड्रॉप डाउन में अपनी वरीयता के अनुसार महीने का चयन करें। अगले चरण में आपको एचएफ सेक्टर टाइप का चयन करना है, पब्लिक या प्राइवेट। एज के लिए ड्रॉप डाउन में दो विकल्प हैं, 15 वर्ष से कम और 15 वर्ष या 15 वर्ष से अधिक। अंतिम ड्रॉप डाउन में आप रोगी के जेंडर का चयन कर सकते हैं। सभी डेटा दर्ज कर लेने के बाद जनरेट एक्सेल बटन पर क्लिक करें। एक्सेल फाइल जनरेट हो जाएगी और आपको अपनी स्क्रीन पर एक डाउनलोड बटन दिखाई देगा। इसी के साथ Enrollment Register रिपोर्ट देखने की प्रक्रिया पूरी होती है।